वो तो हमारे देश का किसान ही इतना हिम्मत वाले हैं कि जेब में पैसा ना होने के कारण भी कर्ज लेकर के खेती करते हैं और फसल उगाते हैं, और उस फसल में अगर आग लग जाता है तो कितने तकलीफ होंगे उस किसान से जाकर के पूछो। तो देख सकते हैं किस तरह से अभी ये पूरा खेती जल गया है। अब तो मैं आप लोग से गुजारिश करता हूँ, जितने भी बीड़ी सिगरेट वाले हैं जो इसका पालन करते हैं और अपने आप को सिगरेट और बीड़ी पी करके ऐसे धुआं उड़ा करके और फेंक देते हैं। चली गई हरियाली खेत हो गया खाली, चली गई हरियाली खेत हो गया खाली, और तू थक कर नहीं बैठे खेतों के राजा, तू थक कर नहीं बैठे खेतों के राजा, अब फिर से आई है खेत जोतने की बारी। पाँच मिनट बाद अगर पता चलता कि आग लगा तो पाँच मिनट, थोड़ा पाँच मिनट की अगर देरी होती तो देख सकते हैं किस तरह से ये इतना बड़ा प्लॉट है। यहाँ पर देख सकते हैं, हमको लग रहा है कि दस कट्ठा का प्लॉट ये भी होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये भी पूरा जल जाता है, इसके बगल में भी प्लॉट है वो भी चला जाता। तो दोस्तों अभी मैं मौजूद हूँ बिहार में, बिहार में अपने गांव में आया हूँ अभी चंद्रपुर शहर से। तो दोस्तों देख सकते हैं किस तरह से अभी ये गेहूँ गेहूँ का अभी टाइम है। गेहूँ जो किसान लोग ने उपजाए हैं, किसान लोग ने गेहूं की फसल लगाया है, उसकी अभी कटाई चालू है। तो देख सकते हैं किस तरह से आपको ये दिखा रहा हूँ, ये अभी पूरा फसल तैयार हो गया है। यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए किस तरह से पूरा पक गया है गेहूँ। गेहूँ का फसल किसान लोगों ने किए हुए हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से कितना मेहनत करते हैं किसान लोग। तो दोस्तों अभी मैं आपको खेत में लेकर के चलता हूँ और दिखाता हूँ किस तरह से ये कितना बढ़िया सा अभी गेहूं बन तैयार हो गया हुआ है। कैमरामैन थोड़ा आगे आएंगे आप, यहाँ पर दिखाइए, तोड़ना भी तो नहीं चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से ये पूरा में फल लगा हुआ है और यहाँ पर पूरा तैयार हो गया। इसको अभी मशीन से या फिर जन वगैरह रख करके, आदमी वगैरह रख करके इसको कटाई किया जाएगा। तो कहने का मतलब है दोस्तों कि अभी मैं अपने खेत में खुद मौजूद हूँ, यहाँ पर हमारा खेत है। तो मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ कि प्लीज़ बीड़ी सिगरेट वालों से आपसे बहुत सारा निवेदन है, अपने तरफ से गुजारिश है कि प्लीज़ बीड़ी पी करके, सिगरेट पी करके बीड़ी का जो छोटा टुकड़ा होता है ना, उसको खेत में ना फेंका करे। ना जाने कब आग लग जाएगी और किसानों का एक साल का मेहनत बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि बहुत ही मेहनत से खेती करते हैं। तो कहने का मतलब है कि दोस्तों कि मेरा ही खेती था, मैं अभी आज पहुंचा ही हूं। तो मेरे को पता चला रास्ते में कि हमारे खेत में जब गेहूं कट गया था ना, मशीन से कटवाया गया था और उस खेत में ही था। तो कुछ बच्चे ने क्या किया, चार पांच बच्चे मिल करके आए थे इधर और यहाँ पर क्या किया, सिगरेट या बीड़ी पिया और उसमें का जो वेस्ट पार्ट रहता ना उसको फेंक दिया इधर। तो हवा अभी धूप यहाँ बहुत है और हवा चलता रहता है, तो जिसके कारण वो उस थोड़ा सा जो टुकड़ा फेंका ना गेहूं में, तो वहां पर देख सकते हैं किस तरह से पूरा गेहूं को जला दिया। थोड़ा सा आग लगा और देख सकते हैं किस तरह से बारह कट्ठा गेहूं जल गया। तो आपको मैं दिखाने लेकर के चलता हूँ, वहां पर देख सकते हैं किस तरह से। कैमरामैन थोड़ा आगे चलेंगे आप।
तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से ये मशीन से कटा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं ये मशीन से कटा हुआ है। छोटा छोटा यहाँ पर देखिए, छोटा छोटा इसको अटिया बोलते हैं, ये जो भी हो, छोटा छोटा पा, पाटों में इसको बांध के मशीन रखा हुआ है। तो ऐसे ही रखा हुआ था लगभग बारह कट्ठा में। तो हमारे जो यहाँ के कुछ बच्चे होते हैं जो बदमाशी करते रहते हैं इस सीजन में, तो देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं आया हूँ। यहाँ पर देखिए किस तरह से पूरे बारह कट्ठा का ये प्लॉट, बारह कट्ठा में एक खेत, दो खेत में, एक ये रहा एक वो रहा, शायद इसमें लगाया हो तो वहां तक लग जा, जा करके पूरा लग गया होगा, या फिर उसमें लगाया होगा तो वहां से यहाँ आ गया, तो बच गया। आदमी लोगों ने यहाँ पर देखा तो देख सकते हैं किस तरह से अभी ये पूरा खेती जल गया। अब बताओ, मेरा ही अब्बू का खुद मेरा मेरा ही खेती था, मेरे अब्बू ने किए हुए थे। तो कल शायद इसको कटवा करके गए थे और कल हो करके, यानी आज अगर कटाया तो कल हो करके ऐसा आग देखने को मिल गया, राख देखने को मिल गया। उम्मीद की किरण बुझ गई। उम्मीद बहुत जगा के रखे हुए थे कि बहुत ही अच्छा फसल था, लेकिन उम्मीद की किरण बुझ गई। यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से पूरा राख बन गया है। यहाँ पर दिखाओ कैमरामैन, यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से, ये देखिए किस तरह से ये फल सब है। ये यहाँ पर देखिए किस तरह से वैसी बना दिया है। यहाँ पर देखिए पूरा को जला दिया है, एकदम थोड़ा सा भी नहीं बचा, पूरा जल गया है। तो मैं आप लोग से गुजारिश करता हूँ, जितने भी बीड़ी सिगरेट वाले हैं जो इसका पालन करते हैं और अपने आप को सिगरेट और बीड़ी पी करके ऐसे धुआं उड़ा करके और फेंक देते हैं, तो प्लीज ऐसा बाहर ना जाकर करें, क्योंकि किसान जो है ना एक साल की मेहनत बहुत ही दिक्कतों से करता है। एक साल की मेहनत उसकी बर्बाद हो गई, न जाने कितना उम्मीद लगाकर बैठे रहते हैं। मान लिया कि हमारे अब्बू का जला है, ये किसी और गरीब का रहता, उसके सर पर, उसके दिल पर क्या असर होता, अब बताओ। तो कहने का मतलब है दोस्तों कि ऐसा बिल्कुल आप ना करें, और अगर कोई करते भी हैं तो उनके जो गार्जियन होते हैं या छोटे बच्चा जो करते हैं, प्लीज उस पर कार्रवाई करें और उसको प्रॉपर ध्यान रखें। क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से पूरी गेहूं जल गई। यहाँ पर दिखाओ पूरा, एक बार और दिखाओ कैमरामैन पूरा को। यहाँ पर देखिए किस तरह से पूरा फल वगैरह था, जितने भी फल थे पूरा जल गया। दिखाओ ऐसे, दिखाओ दिखाओ पूरा, आओ इधर आओ। ये कटा हुआ नहीं था शायद ना, इसमें दोस्तों देखिए किस तरह से यहाँ पे कटा हुआ नहीं था, कटा हुआ था वही, तो उसी में लगाया होगा या फिर इसी में लगाया होगा, तो यहाँ से लग के उसमें गया होगा। यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से और बचा हुआ है। यहाँ पर आओ कैमरामैन, बहुत दूर जा रहे हो तुम, थोड़ा और पास आओ, इधर आओ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से ये अभी ये कटा हुआ नहीं था, ये ऐसे ही लगा हुआ था, पूरा फल पूरा तैयार था, कटने को था, लेकिन अब आग लगने के कारण वो खेत में लगा तो ये दूसरा खेत में भी ले गया, ले गया। आग लगाते हुए पूरा को जलाते हुए चला गया, क्योंकि हवा बहुत रहता है और धूप इतना तेज रहता ना कि थोड़ा सा अगर माचिस मारेंगे ना तो इतना जलेगा और कितना खेत को ले लेता। लेकिन कुछ लोगों को पता चला तो फौरन हमारे अब्बू को इन्फॉर्मेशन मिला, तो यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से वहाँ पर बो-, बोरिंग है, जिसको दमकल भी मशीन बोलते हैं, वहाँ को स्टार्ट किया, जो आए और चार पांच आदमी से आए और स्टार्ट किया और किस तरह से पूरा को ये पानी मार करके बुझाए, फिर फिर कंट्रोल हुआ। तो और देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा बच गया है, बहुत कंट्रोल करने के बाद थोड़ा बचा, नहीं तो ये उसके आगे भी दूसरे का खेत है उसमें भी चला जाता अगर नहीं देखता तो। तो देख सकते किस तरह से परेशान दिक्कतों का सामना करना पड़ा किसानों को। तो कहने का मतलब है कि आप लोग प्लीज ऐसा ना करें कि किसान के खेतों में जब फसल लहराते हैं ना तो एक अलग चेहरे पे मुस्कान आ जाते हैं। तो आप लोग ऐसा ना करें प्लीज। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से इस खेत में लगने के बाद यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, बगल में एक और खेत है, यहाँ पर भी देखिए गेहूं लगा हुआ है, फसल लगा हुआ है। यानी यानी देखे तो थोड़ा सा ये तीन मीटर या दो मीटर का डिस्टेंस बच गया, दो मीटर ओनली, दो मीटर अगर और जाता तो इस खेत में भी टप जाता आग। और यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से ये पूरा खेती इसको भी जला देता। तो कहने का मतलब है कि दोस्तों कि एक खेती में अगर लगाएंगे और अगल बगल में जितने भी खेत रहेंगे सबो खेती सभी खेती जल सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से थोड़ा सा से बचा। एक बार कैमरा मैन थोड़ा बराबर से आप दिखाओ, उस पर चढ़ो तुम। यहाँ पर देखिए यहाँ तक बचा हुआ थोड़ा सा का डिस्टेंस है। अगर ये हवा झोंका, हवा का झोंका चलता या फिर थोड़ा पाँच मिनट बाद अगर पता चलता कि आग लगा तो पाँच मिनट, थोड़ा पाँच मिनट की अगर देरी होती तो देख सकते हैं किस तरह से ये इतना बड़ा प्लॉट है। यहाँ पर देख सकते हैं, हमको लग रहा है कि दस कट्ठा का प्लॉट ये भी होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये भी पूरा जल जाता है, इसके बगल में भी प्लॉट है वो भी चला जाता। तो देखिए किस तरह से किसान बहुत ही मेहनत करते हैं, क्या बताऊं, बहुत ही मेहनत करते हैं। ये एक साल के बाद गेहूं गेहूं का फसल आता है तो एक साल की मेहनत उसकी बर्बाद होती है, उसके ये उम्मीद की किरण बुझ जाती है दोस्तों। तो ऐसा आप बिल्कुल ना करें, क्योंकि बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कितना मेहनत करते हैं उसके बावजूद भी अगर फसल तैयार होने के बाद अब हाथ से फसल छीना जाता है तो कितना दिक्कत का सामना करना पड़ता है दोस्तों। आपको मैं बताऊंगा, वो तो हमारे देश का किसान ही इतना हिम्मत वाले हैं कि जेब में पैसा ना होने के कारण भी कर्ज लेकर के खेती करते हैं और फसल उगाते हैं, और उस फसल में अगर आग लग जाता है तो कितने तकलीफ होंगे उस किसान से जाकर के पूछो। तो दोस्तों कहने का मतलब यही है कि आप लोग प्लीज़ अपने बच्चों को समझाएं, और जो लोग ये गलती कर चुके हैं तो प्लीज़ ऐसा गलती आप ना करें, क्योंकि आप खुद आकर एक बार देखेंगे, एक बार आप खुद आकर के खेत में जाकर के देखेंगे, आपकी छोटी सी गलती से, छोटा सा बीड़ी या सिगरेट के टुकड़े की वजह से न जाने कितने का नुकसान हो गया है, आप आकर के देख सकते हैं आपकी थोड़ी सी गलती से। तो आप लोग से मैं गुजारिश करता हूँ, जिन्होंने ये गलती किया है तो आप लोग अगर वीडियो अगर देखेंगे या फिर कहीं भी हो, जो भी हो, अभी जो फसल का माहौल चल रहा है, ये फसल का भी सीजन है, लोगों किसान ने अभी यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से खेत में काट करके दौनी करवाते हैं इसको थ्रेसर से। तो उम्मीद की किरण जगाए रहते हैं कि हाँ इतना मेहनत करने के बाद कुछ मेरे को फसल आया है। ऐसे भी तो अभी देख सकते हैं किस तरह से जितना पैसे लगाते हैं खेती में शायद ही उतना आ सकता आ, आता होगा। हमको तो नहीं लग रहा कि पूरा जितना खेती लगा खेती में पैसे लगाते हैं उतना आता होगा, क्योंकि अभी का फसल जो है ना बराबर अभी हो भी नहीं पाता है, क्योंकि कभी बारिश नहीं होती है, कभी पानी का दिक्कत करना पड़ता है, तो कभी कीड़े लग जाते हैं, तो कभी अगर जन से कटवाते हैं तो आधा जन ही ले करके चले जाते हैं। तो बहुत ही खर्चा लगता है, लेकिन फिर भी किसान हिम्मत किए रहता है, खेती बराबर करता है, वो कितना भी खर्चा लगता है लेकिन खेती करता है। लेकिन जब तैयार होने के बाद अगर खेती जल जाता है या फिर कहूँ भी कोई आग लगा देता है तो कितना तकलीफ होती है। तो दोस्तों आप लोग से यही गुजारिश करता हूँ कि ऐसा बिल्कुल आप ना करें। तो कहने का मतलब है, एक और शेर कहता हूँ आपको, चली गई हरियाली खेत हो गया खाली, चली गई हरियाली खेत हो गया खाली, और तू थक कर नहीं बैठे खेतों के राजा, तू थक कर नहीं बैठे खेतों के राजा, अब फिर से आई है खेत जोतने की बारी, फिर से अब कोई नया फसल इसमें लगाया जाएगा। तो दोस्तों अब आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर कोई नेक्स्ट वीडियो में कोई नया अपडेट लेकर के आऊँगा। तो, तो दोस्तों आज तक के लिए इतना ही। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये पंपिंग सेट लगा हुआ है, दमकल है, बोरिंग है, जो भी बोले बहुत सारे नाम रहता है अपना अपना, सब अपने अपने भाषा में बोलते हैं। तो, तो इसी को चालू किया गया दोस्तों, और किस तरह से ये आग जो लगा हुआ था उसको कंट्रोल किया गया, बहुत सारे को पता चला तो इसको कंट्रोल किया गया, पानी निकाल करके और पूरे को बुझाया गया, नहीं तो न जाने कितने फसल जल जाता है। इसके पीछे देखिए कितना खेत में फसल उगा हुआ है, लगा हुआ है, तो बहुत सारे बच गए। तो आज तक के लिए इतना ही।